तो फ्रेंड्स, आज हम बताने वाले हैं आपको कि आप अपने Google AdSense account में अपना bank account kaise jode सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और कोई भी गलती मत करिएगा, क्योंकि आपके एक गलत इन्फॉर्मेशन डालने से आपकी जो YouTube से आने वाली पेमेंट है वो रुक सकती है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें एक इंफॉर्मेशन है स्विफ्ट BIC की, वो कैसे फिल करनी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर, अगर कोई भी पेमेंट बाहर कंट्री से आती है तो उसके लिए ये कोड ज़रूरी होता है। तो इस कोड को हम फिल करेंगे और कैसे होगा, तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ do subscribe. Friends, आप अपने चैनल के adsense के अकाउंट में आ जाइए। यहाँ पे एक पेमेंट का ऑप्शन होगा। पेमेंट के ऑप्शन में दो ऑप्शन आ रहे होंगे, payment info and verification check. तो पेमेंट इन्फो पे हम करेंगे क्लिक। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि how you get paid, add a payment method to receive your earning. तो हम इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको बताएंगे कि आप अपना अकाउंट कैसे ऐड कर सकते हैं जिसमें आपको पेमेंट लेनी है। तो फ्रेंड्स, ऐड अकाउंट पे हमने क्लिक किया, यहाँ पे एक पेज खुल गया है और इस पेज को आप देखेंगे तो यहाँ पे बाकी चीजें तो आप भर लेंगे, bank name on bank account भर लेंगे, बैंक नेम भर लेंगे, आईएफएससी कोड भर लेंगे, अकाउंट नंबर, री एंटर। लेकिन ये स्विफ्ट BIC एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये 8 से 11 डिजिट का एक कोड होता है। जब भी आप कोई ट्रांजेक्शन बाहर से इंडिया में करेंगे तो उसके लिए रिक्वायरमेंट होगी। तो ये हम बताने वाले हैं आपको इस वीडियो में ये कैसे भरें। तो सबसे पहले आपको एक वेबसाइट के लिंक पे जाना है जहां पे आपको सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाएगी आपके बैंक के हिसाब से। IFSC Swift codes dot com करके वेबसाइट है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पेज में मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट IFSC Swift codes dot com पे आना है, आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है। जैसे कि फिलहाल मैं एक्सिस बैंक सेलेक्ट कर रहा हूं। Then हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे अपना स्टेट, तो मैं यहाँ पे दिल्ली सिलेक्ट करता हूँ। Then select sub district and then I will select the branch. तो मैं यहाँ पे एक ब्रांच भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये सब फिल करने के बाद आपके पास एक बैंक का ये फॉर्म खुल जाएगा और यहाँ पे लिखा आएगा, ये देखिए स्विफ्ट कोड। तो इसको हम क्लिक करेंगे और फिर से ये एक फॉर्म भरवाएगा कि आपका कहाँ पे है। तो मैंने कहा दिल्ली में, दिल्ली में, और फिर ब्रांच नेम, तो ब्रांच नेम डाल देंगे। यहाँ पे ये स्विफ्ट कोड आ जाएगा। तो इस स्विफ्ट कोड को आपको यहाँ से कर लेना है कॉपी और अपने यहाँ पे जाके यहाँ कर देना है पेस्ट। तो ये आपका हो गया स्विफ्ट BIC। हर एक बैंक का अलग होगा, आपको अपने बैंक के हिसाब से, ब्रांच के हिसाब से भरना पड़ेगा, क्योंकि आप पैसा आएगा इसके लिए ज़रूरी है। बाकी डिटेल्स हम भरते हैं इसमें।
तो इसको हम करेंगे set as primary payment method, यानी जो मेरी पेमेंट आएगी वो सबसे पहले यहीं आए। तो हम कर देंगे सेव, ये सारी डिटेल हो जाएगी सेव आपकी, और यहाँ पे आपका नाम और ये अकाउंट के लास्ट फोर डिजिट आ जाएंगे। तो इससे हमारी जो है वो पेमेंट bank account add हो गया। और जब ये थ्रेशोल्ड यहाँ पे 25 डॉलर आप देख पा रहे होंगे, जब ये 100 डॉलर के थ्रेशोल्ड को पार करेगा तो वो पेमेंट आपके इस अकाउंट में चली जाएगी। उस टाइम जो भी इंडियन रुपीस का कन्वर्जन होगा डॉलर का, वो उसके हिसाब से आपको पेड कर दिए जाएंगे youtube की तरफ से। तो अभी लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया कि आप अपने google adsense को वेरीफाई कैसे कर सकते हैं, अपनी आईडीज़ को कैसे अपलोड करना है, क्या फॉर्म फिल करना है, क्या गलती नहीं करनी है, वो सारी चीज़ देखने के लिए लास्ट वीडियो पे जाएं। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ do subscribe. हम चाहते हैं कि आप भी हमारी तरह ग्रो करें, youtube channel से पैसा कमाएं। Thank you दोस्तों, thanks for watching, bye bye.